हाँ जी, वेरी गुड मॉर्निंग। स्वागत है JB Banking यूट्यूब चैनल पर। और आज जो क्लास लेके आ रहे हैं उसमें एक बेसिक जो इनकम एक्सपेंडिचर बेस्ड डीआई आती है, तो बहुत सिंपल लेवल से अपन स्टार्ट करेंगे। तो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ दो पाँच चीज़ें बताऊंगा, है ना, उनको आप ध्यान से समझें ताकि आपको क्वेश्चन करने में दिक्कत नहीं आएगी। देखिए, पहले तो ये समझिए कि जो अपन सी पी एस पी लिखते होते हैं, जो प्रॉफिट एंड लॉस का टॉपिक है जहाँ सी पी एस पी लिखते होते हैं, तो सी पी को बोलते हैं एक्सपेंडिचर, सी पी को क्या बोलते हैं? एक्सपेंडिचर, और एस पी को बोलते हैं इनकम। एस पी को क्या बोलते हैं? इनकम। तो जब भी डीआई आती है मैक्सिमम टाइम ऐसे ही लिखा होता है income and expenditure statement of a company. तो इनकम आपका मतलब सेलिंग प्राइस हो गया और ये आपका क्या हो गया? एक्सपेंडिचर हो गया। अब देखो, बेसिक बातें अपने को ध्यान रखनी है। Percentage profit loss always calculated on expenditure, percentage profit loss always calculated on expenditure. प्रतिशत लाभ हानि की गणना हमेशा एक्सपेंडिचर पर होगी। एक्सपेंडिचर को हिंदी में बोलते हैं व्यय और इसको बोलते हैं आय। देखिए, मैं आपको रिकमेंड करूंगा, यदि आपको बहुत बढ़िया एक्सपर्टीज़ करनी है इस टॉपिक में, इन इस तरह के सेट्स में, तो ये जो लाइन है इनको आप बार बार लिखें। जितनी ज़्यादा बार लिखोगे तो जब आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे आपका माइंड अपने आप स्ट्राइक होगा। तो percentage profit loss always calculated on expenditure. फिर अपने को ध्यान रखना है income always divided by hundred plus minus R, income always divided by hundred plus minus R. जहाँ कहीं पर भी इनकम आ गई वो हमेशा हंड्रेड प्लस माइनस आर से क्या होगी? डिवाइड होगी। प्रॉफिट लॉस, प्रॉफिट लॉस के बाद जो वैल्यू आती है, प्रॉफिट लॉस के बाद जो वैल्यू आती है उसको क्या बोलते हैं? इनकम। प्रॉफिट लॉस लगने के बाद जो वैल्यू आती है उसको क्या बोलते हैं? इनकम, है ना। सेलिंग प्राइस भी कह सकते हैं और इनकम भी कह सकते हैं। और जो बेसिक बातें आपको पता ही है, डिस्काउंट जो होता है वो हमेशा किस पर दिया जाता है? एमआरपी पर। डिस्काउंट किस पर दिया जाता है? एमआरपी पर। यस नो। प्रॉफिट लॉस कब कैलकुलेट होगा? जब सीपी और एसपी दोनों गिवन हो, जब सीपी और एसपी दोनों गिवन हो। बेचने से पहले होने वाले खर्चे, प्री सेलिंग एक्सपेंसेस, बेचने से पहले होने वाले खर्चे, प्री सेलिंग एक्सपेंसेस जो है वो कॉस्ट का पार्ट होता है, कॉस्ट प्राइस का पार्ट होता है। मतलब आपने वस्तु खरीदी है, उस पर कोई पैसे खर्च किए हैं तो उस वस्तु की कॉस्ट में जुड़ेंगे, ये अपने को ध्यान रखना है। तो ये बेसिक बेसिक लाइनें होगी। फिर अपने को ध्यान रखना है, देखो दो फॉर्मूले होते हैं, एक तो होता है प्रॉफिट लॉस का और दूसरा प्रॉफिट एंड लॉस का भी हो गया, फिर हो गया प्रॉफिट लॉस परसेंटेज का, प्रॉफिट लॉस परसेंटेज का, फिर आपका हो गया इनकम का, और फिर आपका हो गया एक्सपेंडिचर का। मैं आप सारों को रिकमेंड करूंगा कि इनको आप अच्छी तरह से लिख लेंगे तो आपका काम बहुत बढ़िया हो जाएगा। ये आपका व्यय हो गया, ये आय होगी, ये प्रॉफिट लॉस लाभ हानि, लाभ हानि, लाभ हानि प्रतिशत। तो profit loss always calculated on expenditure, तो एक्सपेंडिचर या एक्सपेंसेस जो भी है इंटू are बटे सौ। इनकम गिवन होगी, देखो प्रॉफिट लॉस दो केसेस में पूछ सकता है, या तो एक्सपेंडिचर गिवन हो तो expenditure into R by hundred, और या इनकम गिवन हो तो इनकम गिवन होगी तो income always divided by hundred plus minus R, ये अपन ने लिखा था, और किससे गुणा कर देंगे आर से, तो ये प्रॉफिट लॉस हो जाएगा। और अपने से एक्सपेंडिचर पूछेगा तो भी ध्यान रखना है, income always divided by hundred plus minus R और इनटू में क्या हो जाएगा सौ। Profit loss always calculated on, profit loss always calculated on expenditure, तो profit loss always calculated on expenditure और इनटू में क्या कर देंगे सौ। और इनकम जो है, इनकम कैसे आती है, तो आप बोल दोगे sir expenditure into hundred plus minus R बटे सौ। मैं सारों को रिकमेंड करूंगा जो भी इस टॉपिक को बहुत बढ़िया से करना चाहते हैं, इन सारे पांचों फॉर्मूलों को कम से कम बारह से पंद्रह बार बोल बोल के लिखें। जितनी ज़्यादा बोल बोल के प्रैक्टिस करते हो लिखते हो उतना फ़ायदा मिलता है। प्रॉफिट लॉस हमेशा एक्सपेंडिचर पर कैलकुलेट होगा और इनकम हमेशा हंड्रेड प्लस माइनस आर से डिवाइड होगी। ये पांच और दो तीन बातें भी ध्यान रखोगे तो आपको इस तरह के सेट करने में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो ये स्टार्टिंग का जो दो चार मिनट का है मैंने आपको एक बेसिक बता दिया। अब, अब यदि अपन क्वेश्चन करेंगे तो मैक्सिमम क्वेश्चन जो है वो इसी पर बेस्ड होंगे। अपन चेक कर लेते हैं, देखो एक बार। अब सबसे पहले अपन इन्फॉर्मेशन को पढ़ते हैं। देखो इसने पूछा है ए की आय क्या। देखिए सबसे पहले तो अपन ये समझते हैं कि क्वेश्चन में क्या-क्या जानकारी अपने को दे रखी है। तो क्वेश्चन में अपने को जानकारी दे रखी है कि, अ, ये अलग-अलग इन्फॉर्मेशन अपने को दे रखी है। तो देखो इसने क्या रखा है, विभिन्न कंपनियों की जो प्रतिशत व्यय है, है ना, वो अपने को दे रखा है। मतलब अलग-अलग कंपनियों का परसेंटेज एक्सपेंडिचर दे रखा है और टोटल फोर्टी करोड़ है। मतलब देखो ये सारा जो है ये पूरा का पूरा कितना है बोल दो, चालीस करोड़। कितना है, चालीस करोड़। अब प्रॉफिट परसेंटेज क्या होता है, तो अभी अपन ने थोड़ी देर पहले ही किया था, प्रॉफिट परसेंटेज होता है प्रॉफिट अपॉन एक्सपेंडिचर इनटू सौ। प्रॉफिट कैसा आएगा, जब इनकम आपकी ज़्यादा होगी खर्चा आपका कम होगा, तो ये आपका प्रॉफिट है, बिल्कुल सही है। देखो इनकम ज़्यादा है एक्सपेंडिचर कम है, अपॉन एक्सपेंडिचर देखो ये भी अपना एक्सपेंडिचर लिखा हुआ है और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, तो ये चीज़ अपने को पता है प्रॉफिट परसेंटेज ये होता है। चालीस करोड़ है, अब देखो चालीस का तीस परसेंट, देखिए एक चीज़ ध्यान रखो, किसी भी संख्या का चालीस करोड़, किसी भी संख्या का टेन परसेंट उसके एक के बाद पॉइंट होता है, उसके एक के बाद क्या होता है पॉइंट। तो यदि मैं इस नंबर के टेन परसेंट की बात करता हूँ तो एक के बाद पॉइंट लगा दो, कितना आ गया चार करोड़। ये तीस परसेंट है, तो देखो टेन परसेंट यदि फोर करोड़ है तो तीस परसेंट तीन गुना है, तो तीन गुना कितना हो गया बारह करोड़, कितना हो गया बारह करोड़।
अट्ठारह चौके बहत्तर, नौ चौके छत्तीस, ग्यारह चौके चौवालीस, सत्रह चौके अड़सठ, पंद्रह चौके साठ। यदि आपको टेबल्स याद होती है, ये आपको ज़बरदस्त बेनिफिट होता है। देखो ये सारी की सारी अपने पास में क्या आ गई, एक्सपेंसेस आ गई, क्योंकि देखो इसने अपने को सारा डेटा किसका दिया है, एक्सपेंसेस का। अब आपको ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो प्रॉफिट परसेंटेज होता है वो किस पर कैलकुलेट होता है, एक्सपेंडिचर पर। तो देखो प्रैक्टिकली अपन एक बार क्वेश्चन में बाद में जाएंगे, जैसे ए की बात कर रहे हैं तो ए का खर्चा कितना आया बारह करोड़, बी का कितना आया सेवन पॉइंट टू, सी का कितना आया थ्री पॉइंट सिक्स, डी का कितना आया फोर पॉइंट फोर, ई का कितना आया सिक्स पॉइंट एट और एफ का कितना आया सिक्स पॉइंट ज़ीरो। अब ये मेरा क्या आ गया बच्चों, एक्सपेंडिचर आ गया। और ये जो प्रॉफिट परसेंटेज होता है ये हमेशा किस पर कैलकुलेट होता है, एक्सपेंडिचर पर। किस पर कैलकुलेट होता है, एक्सपेंडिचर पर। तो मैं आपसे पूछूंगा कि ए को कितना प्रॉफिट हुआ, तो आप बोलोगे सर देखो ए का खर्चा है बारह करोड़, ए का खर्चा कितना है बारह करोड़ और उसका फोर्टी परसेंट। देखो अगेन मैं आपको एक ही बात कहूँगा, इसका टेन परसेंट कितना आएगा, तो आप कहोगे सर टेन परसेंट के लिए एक के बाद पॉइंट लगाना होता है, तो टेन परसेंट कितना आ गया one point two, ten percent कितना आ गया वन पॉइंट टू, तो फोर्टी परसेंट कितना होगा, चार गुना। यदि मैं आपको बोलता हूँ टेन परसेंट मतलब एक के बाद पॉइंट ये है, तो फोर्टी परसेंट तो चार गुना होगा, चार गुना होगा मतलब फोर पॉइंट एट, कितना हो जाएगा फटाफट बोलो फोर पॉइंट एट। तो यदि आपसे कोई पूछे इसका फोर्टी परसेंट क्या आएगा, आपने अपने मन मन में सोचा टेन परसेंट वन पॉइंट टू होगा, फोर्टी परसेंट चार गुना फोर पॉइंट एट, तो ये जो मेरी इनकम आएगी प्यारे बच्चों ये सोलह पॉइंट आठ आएगी कि नहीं आएगी बोलो ये सुन लो। किसी भी संख्या का पच्चीस परसेंट उसका चौथा हिस्सा होता है, ये लो जी चौथा हिस्सा, ये प्रॉफिट हो गया, ये मेरी क्या आ गई इनकम आ गई। फिफ्टी परसेंट उसका आधा हिस्सा होता है, ये, ये मेरा एक्सपेंसेज है, ये मेरा प्रॉफिट है, तो ये मेरी क्या हो गई इनकम हो गई। फोर पॉइंट फोर का सिक्सटी परसेंट निकालना है, समझिएगा बात को, ये फिफ्टी परसेंट आ गया, मेरे को सिक्सटी परसेंट निकालना है, ये मैंने फिफ्टी निकाल दिया, आधा हो गया, और टेन परसेंट ये और आ गया, तो दिस इज टू पॉइंट सिक्स फोर, तो मैं टू पॉइंट सिक्स फोर इसमें जोड़ दूंगा तो ये आ जाएगा सेवन पॉइंट जीरो फोर। क्या आ जाएगा फटाफट बोल दो सेवन पॉइंट जीरो फोर, और नहीं तो चौवालीस को सोलह से गुणा कर लो, इजीली हो जाएगा, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। सोलह चौके चौंसठ और छः, ठीक है। अब देखो सिक्स पॉइंट एट का सत्तर परसेंट, देखो दस परसेंट तो आएगा ये, और सात गुना कर दो तो सातों अट्ठे कितने हो गए छप्पन, और बयालीस और पाँच कितने हो गए सैंतालीस, तो प्रॉफिट कितना आ गया फोर पॉइंट सेवन सिक्स, तो ये हो जाएगा छः पंद्रह और ग्यारह, ये अपना इनकम आ गया। छः का अस्सी परसेंट हो गया फोर पॉइंट एट, और ये मेरा इनकम आ गया टेन पॉइंट। प्रैक्टिकली देखा जाए तो मेरे को अभी तक मैंने क्वेश्चन एक भी स्टार्ट नहीं किया, लेकिन मैंने आपको सारी चीज़ें, कितना प्रॉफिट होगा, कितना कॉस्ट होगा, कितनी इनकम होगी, अपन ने सारा का सारा कैलकुलेट कर लिया ताकि आपको कहीं पर भी कोई दिक्कत नहीं आए। तो एक बार मेरे को फटाफट चैट में लिख के बता दें, यहाँ तक का मामला सारा ओके है क्या? यदि यहाँ तक का ओके है तो अब मेरे को लगता है जो अगले पाँच सवाल हैं उसमें कोई ज़्यादा समय नहीं लगेगा, है ना। ट्राई करूँगा थोड़ा सा, ऑफलाइन क्लासेस भी होती है, थोड़ा सा और काम होता है, फिर भी मैं ट्राई करूँगा कि मैं आपको हर वीक दो तीन दो तीन क्लासें लगातार देता रहूँ ताकि चीज़ें आपकी रिवाइज होती रहेगी। तो अभी एक दिन मैं ट्वेंटी क्वेश्चन आपके सीरीज़ और के भी लेके आ रहा हूँ, कभी डी आई ले आऊँगा, कभी कुछ ले आऊँगा। अब बना देते हैं क्वेश्चन पर। तो पहले क्वेश्चन पर आओ, ए की इनकम क्या है? तो देखिए ए की इनकम ये भी अपन ने कैलकुलेट की थी और ए की इनकम आई थी sixteen point eight, sixteen point eight. अब देखो आपको लगता है आपने कैलकुलेट कर रखी है, बहुत बढ़िया बात है, अदरवाइज आप और कर सकते हो कि देखो टोटल कितना है चालीस करोड़, तो ए की इनकम क्या होगी? तो आप बोलोगे सर ए की इनकम होगी फोर्टी करोड़ का थर्टी परसेंट, ये तो उसका एक्सपेंडिचर है, ये तो उसका क्या है एक्सपेंडिचर, और इनकम कितनी है चालीस परसेंट प्रॉफिट है, तो उसको एक सौ चालीस परसेंट चाहिए। देखो ये टोटल, ये ए का शेयर और इनकम पूछिए तो इनकम क्या कहती है भैया सौ परसेंट तो मैं मेरी कॉस्ट के लूंगा ही लूंगा और फोर्टी परसेंट मैं प्रॉफिट के और लूंगा। तो आपने जो पहले सॉल्व किया था वो भी सही है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, और आप चाहो तो इससे भी सॉल्व कर सकते हो। मेरी एक बात हमेशा दिमाग में सेट कर लो, पॉइंट और जीरो जो होते हैं ये आपकी स्पीड को डिस्ट्रॉय करते हैं, ख़त्म करते हैं, इस पर दिमाग नहीं लगाना। अब आप तो देखो चार तीरी कितने हो गए बारह, बारह इंटू चौदह, जब लगातार दो इवन नंबर होते हैं तो बीच का स्क्वायर माइनस वन, इस तरह का कोई ऑप्शन आएगा। पॉइंट जीरो को देखो ही मत और आपको खुद को ही लग जाएगा ओनली सेकंड ऑप्शन ऐसा है जो अपना आंसर आ सकता है। उम्मीद कर रहा हूँ सारों को समझ में आ गया होगा। पहले वाले में अपन ने हालांकि डायरेक्ट वैल्यू निकाल रखी है, देखो ये रही सिक्सटीन पॉइंट एट ये रही, लेकिन मैंने फिर भी कैलकुलेट कर दी ताकि अपने को ध्यान रहे कि हाँ इसको इस तरीके से भी किया जा सकता है। अगले सवाल पर आ जाओ, सी डी एफ के प्रॉफिट्स का सम क्या है? तो देखो सी डी एफ के, तो सी ये रहा सी, ये रहा डी और ये रहा एफ, इनके प्रॉफिट का सम बताना। तो देखो वन पॉइंट एट, फोर पॉइंट एट, तो वन पॉइंट एट और फोर पॉइंट एट आपके हो गए सिक्स पॉइंट सिक्स, और सिक्स पॉइंट सिक्स और टू पॉइंट सिक्स फोर आपका हो जाएगा नाइन पॉइंट टू फोर। तो एक बार चेक कर लेते हैं नाइन पॉइंट टू फोर ऑप्शन में है क्या, तो अपन देख लेते हैं नाइन पॉइंट टू फोर बिल्कुल ऑप्शन में अवेलेबल है, ये रहा अपना आंसर, तो नाइन पॉइंट टू फोर आ जाएगा। बिल्कुल आसान सवाल है, मैं आपको बता रहा हूँ, कहीं कोई मुश्किल वाली बात नहीं है। सभी छह कंपनियों की टोटल इनकम व टोटल एक्सपेंडिचर का डिफरेंस बताओ। देखो प्यारे बच्चों, चालीस जो एक्सपेंडिचर है वो तो अपने को पता ही है, यस और नो।
अब रही बात इनकम की, तो आप एक चीज़ समझिए, देखिए इनकम और एक्सपेंडिचर का डिफरेंस जो होता है वो क्या होता है, प्रॉफिट होता है। और सबसे बढ़िया बात क्या है, इस क्वेश्चन में सारे प्रॉफिट ही दे रखे हैं, सारे क्या दे रखे हैं, प्रॉफिट। तो आप कोई एक्सपेंडिचर इनकम का टोटल करने की जरूरत नहीं है, आप तो प्रॉफिट का कर लो। और प्रॉफिट में भी प्यारे बच्चों आपको पता है सी डी एफ का अभी अपन ने किया है 9.24, तो आप तो लिख दो सर सी डी एफ का तो 9.24 मेरे को पता ही है, मेरे को तो ए बी ई का और पता करना है और दोनों को जोड़ दूंगा, A B E, A B E. तो देखो ए का प्रॉफिट कितना आ गया 4.8, ये लो जी ए का, बी का कितना आ गया 1.8 और ई का कितना आ गया 4.76। अब आप इसको जोड़ लो तो ये आपके पास में आ गया 6 और 8 7 15 8 23 2 और 11.36। तो आप बोल दोगे साहब ये 11.36 हो गया, ये मैंने 11.36 लिख दिया, तो 0 आ गया, 6 आ गया और ये देखो 20.6 आ गया, है ना। देखो प्रॉफिट क्या होगा, इनकम एक्सपेंडिचर का डिफरेंस होगा, तो केवल प्रॉफिट प्रॉफिट कैलकुलेट करना है। प्रॉफिट में भी तीन वैल्यू अपन ने पहले कैलकुलेट कर रखी थी, इनको जोड़ने की जरूरत नहीं है, रिमेनिंग तीन को जोड़ लिया, दोनों को जोड़ दिया और ये अपना आंसर आ गया। डन है मामला, थर्ड हो जाएगा सॉल्व। बिल्कुल बढ़िया, साथ साथ कमेंट लिखते रहें ताकि आपको मेरे को भी पता लगता रहेगा। ये कह रहा है ई का प्रॉफिट सी की इनकम का कितना परसेंट है। अब देखो ई का प्रॉफिट, ई का प्रॉफिट है क्या, देखो ई सेवनटीन का, सेवनटीन का seventy percent, E seventeen percent total का सेवनटीन परसेंट का सेवेंटी परसेंट प्रॉफिट कमाता है, तो ये ई का प्रॉफिट हो गया। सी की इनकम, तो सी की इनकम हो जाएगी नाइन का, नाइन का वन फिफ्टी परसेंट, नाइन का वन फिफ्टी परसेंट। देखो सी की इनकम क्या होगी, नाइन परसेंट इसका शेयर है टोटल में और उसका इसको वन फिफ्टी परसेंट मिलेगा, तो आपने लिख दिया सेवनटीन का सेवेंटी परसेंट, नाइन के वन फिफ्टी परसेंट का कितना परसेंट है, जीरो से जीरो गए, सत्रह सत्ते पंद्रह निम्मे इंटू सौ। अब देखो बहुत प्रैक्टिकली सोचना, क्या ये आंसर सौ से कम आएगा ज़्यादा आएगा? तो आप कहोगे सर साफ ही दिख रहा है सौ से कम आएगा। इन अच्छा चालीस क्यों नहीं हो सकता, ये तो आधे से भी कम नहीं है, तो एक मात्र यही आएगा। अब आपको लगता है मेरे को चेक करना है, तो देखो एक चीज़ सोचो, ये लगभग कितना है एक सौ पैंतीस, तेरह का पाड़ा बोलो तो आप बोलोगे सर तेरह निम्मे एक सौ सत्रह, तेरह निम्मे एक सौ सत्रह, तो लगभग नब्बे परसेंट के आसपास इसका क्या हो गया आंसर हो गया। और आप फिर भी परफेक्ट डिवाइड करना चाहते हो तो मैं आपको मना नहीं करूंगा, आप इस तरह से सॉल्व कर सकते हो। पंद्रह से काटो, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, पंद्रह निम्मे एक सौ पैंतीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, पंद्रह तिया पैंतालीस, नौ अट्ठे बहत्तर, नौ अट्ठे बहत्तर, नौ एका नौ, ये देख लो अट्ठासी पॉइंट एक आ रहा है। तो डिवाइड करने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऑप्शन यदि आपको क्लियर कट कह रहे हैं कि भैया हम बहुत दूर दूर हैं तो आपको कोई चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। और इसका अगला क्वेश्चन, बी की इनकम, तो बी की इनकम कितनी है, 18 का 125 परसेंट। इनकम का मतलब टोटल कितने पैसे मिलेंगे, इसका 25 परसेंट प्रॉफिट ले रहा हूँ तो कितना मिलेगा, 125 परसेंट। सी के एक्सपेंडिचर से कितने परसेंट अधिक है, तो सी का एक्सपेंडिचर कितना है, सी का एक्सपेंडिचर है 9 का 100 परसेंट और ये कितना अधिक है, तो ये गया ये गया, ठीक है। अब देखो नौ दूनी अठारह, तो ये आ गया ढाई सौ परसेंट, कितना आ गया बोलो, ढाई सौ परसेंट। अब इसने अपने से पूछा कितने परसेंट अधिक है, तो अपन ने ये तो कह दिया कि ये इसका ढाई सौ परसेंट है, लेकिन कितना अधिक है, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, डेढ़ सौ, है ना। कितना अधिक है तो खुद के सौ परसेंट अपन लेस कर देंगे तो ये वैल्यू आ जाएगी। अब आपको लगता है टेबल से सॉल्व करना, देखो बी की आय, तो बी की आय अपनी आई थी नाइन, है ना, और कंपेयर किससे करना है, सी के एक्सपेंडिचर से, तो देखो बी की इनकम हो गई नाइन, सी का एक्सपेंडिचर हो गया थ्री पॉइंट सिक्स और सॉल्व कर दिया अपन ने, तो ये अपने पास आ गया ढाई सौ परसेंट। और जैसा कि मैंने कहा कितने परसेंट अधिक है, तो हंड्रेड से अपन क्या कर देंगे प्यारे बच्चों, डिफरेंस। इस टाइप के सेट का सबसे आसान सवाल, आप ये मान के चलिए ये सवाल ऐसा है जिसमें बहुत ही चिल्लर टाइप का सवाल है, लेकिन ये क्यों किया गया उसका मेन पर्पज है। देखो मैंने आपको इस सारे फॉर्मूले बताए और मैं आपको एक बात कहूँगा, इनको आप ज़रूर लिख लिख के प्रैक्टिस करें, है ना। और अगली जो डी आई दो सेट और लेके आऊँगा नेक्स्ट क्लास में, उसमें आपको आइडिया लग जाएगा अभी किस तरीके से करना है। तो मैं सारों को रिकमेंड करूँगा एक बार इनको ज़रूर लिखें और क्वेश्चंस को अपने आप करके देखें, कैलकुलेशन जितनी दिमाग में हो सकती है उतनी करें और धीरे धीरे जो चीज़ें हैं वो अपने आप इंप्रूवमेंट आएगा उनमें, ऐसा नहीं कि एक ही दिन में इंप्रूवमेंट आएगा। जल्द मिलते हैं अगले वीडियो के लिए, तब तक के लिए धन्यवाद।